क्या आपको इस बार PKL में जीतना है एक महिंद्रा थर या फिर रॉयल एनफील्ड हंटर बाइक या फिर KTM Duke 390? आपको बस इतना करना है कि हमारे गिव अवे में पार्टिसिपेट करना है। कहाँ पे है? REAL11 एप्लीकेशन पे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में REAL11 एप्लीकेशन का एक लिंक आपको मिलेगा, जाइए REAL11 को डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए, वहां पे फैंटेसी खेलना शुरू कीजिए हमारे ग्रुप का हिस्सा बनके, और आप हो सकते हैं उस गिव अवे के विनर। गिव अवे का कंप्लीट डिटेल्स आपको कहाँ पे मिलेगा? हमारे TELEGRAM चैनल पे, जिसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा, जहां पे इस मैच का फाइनल अपडेट भी आएगा टॉस के बाद। तो जाइए जुड़ जाइए। अच्छा, इस सेक्शन में हम डिस्कस करेंगे मैचअप्स, जहां पे आपको ये पता चलेगा कौन से रेडर के सामने कौन से डिफेंडर्स आने वाले हैं आज, और कौन से डिफेंडर के पास सबसे ज्यादा टैकल करके आपको पॉइंट्स देने का अपॉर्चुनिटी होने वाला है। देखो, बंगाल वॉरियर्स जब रेडिंग करेंगे और जयपुर पिंक पैंथर्स के डिफेंडर्स डिफेंडिंग करेंगे। बंगाल वॉरियर्स के तरफ से दो मेन रेडर हैं, एक तो मनिंदर है जो लगभग 50% रेड खुद ही करते हैं, एक है श्रीकांत यादव जो लेफ्ट साइड से रेडिंग करेंगे, ऑलमोस्ट 30% रेड वो खुद करते हैं। बाकी एक विश्वास एस नाम का प्लेयर को खिलाया गया था, वो भी राइट साइड से रेड करते हैं। ठीक है, अब इनका जो रेडिंग है ना हल्का सा राइट साइड से ज़्यादा होने वाला है, ये बात आपको समझ के चलना है। तो opponent team Jaipur Pink Panthers का जो राइट साइड का डिफेंस है उनके ऊपर आपको स्पेशल अटेंशन देना है। कौन कौन? लेफ्ट कॉर्नर पे अंकुश जूनियर, पिछले साल का सबसे बेस्ट डिफेंडर, ध्यान रखिएगा पिछले मैच में फ्लॉप होते हुए आ रहे हैं, इन पे आप ट्रस्ट कर सकते हैं क्योंकि head to head record versus Bengal Warriors बहुत अच्छा है। राइट कवर पोजीशन पे कैप्टन सुनील कुमार बहुत इंपॉर्टेंट होंगे आज, और राइट कॉर्नर पोजीशन पे शाहुल कुमार एडवांस टैकल करने आ सकते हैं, या फिर मुझे कहना चाहिए मनिंदर जब आएंगे ना सबसे पहले इनको ही अटैक करेंगे। क्यों? क्योंकि साहुल कुमार बहुत ज़्यादा पॉइंट्स लीक करते हैं, तो मनिंदर एंड विश्वास जब आएंगे सीधे सीधे साहुल पे अटैक करने वाले हैं। बाकी अगर मनिंदर को किसी से बचना है तो लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन पे अंकुश जूनियर से बचना है और राइट कवर पोजीशन पे सुनील कुमार से बचना है, क्योंकि इन दोनों का रिकॉर्ड ना वर्सेस बंगाल वॉरियर्स बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। पिछले मैच में, सॉरी पिछले साल जो दोनों मैचेस खेले गए थे हेड टू हेड, यहाँ पे दोनों बार हाई फाइव निकाला था कौन? अंकुश जूनियर, ठीक है, और 3 या 4 पॉइंट निकाले थे सुनील कुमार, ठीक है। अच्छा, अब लेफ्ट साइड से जब श्रीकांत यादव रेडिंग करने आएंगे उनके सामने सबसे पहले होंगे शाहुल कुमार, और श्रीकांत यादव ना इनको ही सबसे पहले टारगेट करेंगे क्योंकि ये वीक लिंक है थोड़ा सा, ठीक है। रिजा मेराबेगरी है लेफ्ट कवर पोजीशन पे बहुत ही पोटेंशियल डिफेंडर, और लेफ्ट कॉर्नर पे आपको अंकुश जूनियर एडवांस टैकल करते हुए दिखेंगे, ठीक है। तो श्रीकांत यादव को सबसे पहले बचना होगा अंकुश जूनियर से, फिर रिजा मेराबेगरी से, फिर वो टारगेट कर सकते हैं शाहुल कुमार को जो राइट कॉर्नर पोजीशन पे होते हैं, ठीक है। अच्छा, लगे हाथ दूसरा मैचअप भी चेकआउट कर लेते हैं जहां पे जयपुर पिंक पैंथर्स के रेडर्स रेडिंग कर रहे हैं और बंगाल वॉरियर्स के डिफेंडर्स डिफेंडिंग कर रहे हैं। अब जयपुर पिंक पैंथर्स के पास एक राइट साइड का रेडर है, कौन? अर्जुन देशवाल, टीम के मेन रेडर जो 50% रेड खुद करता है। बाकी वी अजीत कुमार टीम का सेकंड रेडर है जो 30% रेड करता है, और राहुल चौधरी है टीम के थर्ड रेडर जो 20% रेड करता है, ठीक है। अब देखो, जब अर्जुन देशवाल राइट साइड से रेडिंग करने जाएंगे, उनके सामने सबसे पहले कौन होंगे? उनके सामने सबसे पहले होंगे लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन पे आदित्य शिंदे। पिछले मैच में 3 टैकल पॉइंट्स निकालते हुए आ रहे हैं, बहुत ही पोटेंशियल लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर हैं, इनके ऊपर आपको ध्यान रखना है। राइट कवर पोजीशन पे टीम का वीक लिंक, वीक लिंक है, ठीक है, वैभव गर्जे होंगे। और राइट कॉर्नर पोजीशन पे आपको कौन दिख जाएंगे? शुभम शिंदे, टीम का बेस्ट डिफेंडर है। तो अर्जुन देशवाल को अगर पॉइंट स्कोर करना है ना, सबसे पहले आके राइट कवर पे वैभव गर्जे को टारगेट करना पड़ेगा, फिर आदित्य शिंदे को टारगेट कर सकते हैं, और इनको बचना पड़ेगा किन से? शुभम शिंदे से। अच्छा, जब लेफ्ट साइड से V Ajit Kumar and Rahul Chaudhary raiding करने आएंगे, उनके सामने सबसे पहले कौन होंगे? राइट कॉर्नर पे शुभम शिंदे, जो पिछले मैच में हाई फाइव लगाते हुए आ रहे हैं, इन फॉर्म डिफेंडर है, ठीक है, बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ डिफेंस कर रहे थे पिछले मैच में। बाकी लेफ्ट कवर पोजीशन पे श्रेयस होंगे, इनको ही ज़्यादा से ज़्यादा ये टारगेट करेंगे क्योंकि टीम का वीक लिंक है ये, ठीक है। और लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन पे आदित्य शिंदे है, जो लेफ्ट साइड के रेडर्स के सामने उतना अच्छा नहीं करते, तो लेफ्ट साइड का डिफेंस मुझे थोड़ा सा वीक लग रहा है, जहां पे शुभम शिंदे को अगर ये देख के खेल लेते हैं तो शायद वी अजीत कुमार को उतना ज़्यादा मुश्किल ना हो। इवन राहुल चौधरी भी थोड़ा बहुत पॉइंट स्कोर करते हुए आपको आज दिख सकते हैं। देखो भाई, अब तक मैंने आपको जो जो चीज़ समझाया ना, प्लेयर बैटल के तौर पे, मैचअप के तौर पे, उसी हिसाब से उसी लॉजिक के साथ मैंने अपना स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन बनाया है, जहां पे कैप्टन अर्जुन देशवाल है, क्योंकि मैं जयपुर पिंक पैंथर्स को सपोर्ट कर रहा हूं, और जयपुर पिंक पैंथर्स के तरफ से पिछले साल भी अर्जुन देशवाल बंगाल वॉरियर्स के अगेंस्ट काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया था, जब जब ये दोनों टीम आमने सामने भिड़े थे। कौन बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पाया था पिछले साल? मनिंदर सिंह। जब भी जयपुर पिंक पैंथर्स के सामने आए हैं ये सुपर टेन नहीं लगा पाए हैं। Ankush junior on the other hand दोनों ही मैच में हाई फाइव कंप्लीट किए थे, सुनील कुमार तीन तीन पॉइंट्स निकाले थे, जो पिछला बार हिट टू हिट हुआ था दोनों टीम्स का, ठीक है। तो I am quite sure जब आज जयपुर पिंक पैंथर्स आएंगे पिछला मैच हारने के बाद, डिफेंडिंग चैंपियंस हैं फॉर ए रीजन, तो उनके पास एक प्लान होगा कैसे हम मनिंदर सिंह को रोकेंगे, इसीलिए मनिंदर को मैंने वाइस कैप्टन कैप्टन कुछ नहीं किया है। और अंकुश जूनियर जिनके तरफ से मनिंदर सिंह रेडिंग करेंगे ना, उनको मैंने वाइस कैप्टन कर दिया है। ये मेरा रिस्क है, अगर आपको लगता है कि नहीं मनिंदर ज़्यादा अच्छा करेगा तो आप मनिंदर को वाइस कैप्टन कर दो। जब मैंने अंकुश जूनियर एंड सुनील कुमार दोनों को एक साथ लेके रखा है, जिनके साइड से मनिंदर रेडिंग करेंगे, तो मनिंदर को वाइस कैप्टन करने का मतलब बनता नहीं है। फिर भी अगर आपको सेफ जाना है तो मनिंदर को वाइस कैप्टन सेफ आप जा सकते हो करके, ठीक है। वी अजीत कुमार, मैंने आपको समझाया कि लेफ्ट साइड का डिफेंस मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा, आ, किनका, बंगाल वॉरियर्स का, ठीक है। तो यहाँ पे वी अजीत कुमार को मैंने रख लिया है। बाकी आदित्य शिंदे लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर है और शुभम शिंदे राइट कॉर्नर के, दोनों कॉर्नर्स मैंने ले लिया है। दोनों कॉर्नर्स ही पिछले मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए आ रहे हैं बंगाल वॉरियर्स की तरफ से, ठीक है। आ, तो ये बात है।
काफ़ी सॉर्टेड सा कॉम्बिनेशन है। इवन आपका ओपोनेंट जो होगा ना थ्री फोर मेंबर्स में ऑलमोस्ट इसी टीम के साथ आएगा। शायद यहाँ पे श्रीकांत जाधव कर ले, आदित्य शिंदे के जगह रिजा मेराबेगड़ी या शाहुल कुमार को लेके आ जाए, ठीक है। बाकी और कुछ खास चेंज नहीं होगा और वाइस कैप्टन कैप्टन सभी का मनिंदर होगा। अब ग्रैंड लीग में ना आप शाहुल कुमार को ट्राई कर सकते हो, जिनके साइड से आज कौन रेडिंग करेंगे पता है, श्रीकांत जाधव रेडिंग करेंगे, लेफ्ट साइड के रेडर हैं और शाहुल कुमार यहाँ पे खड़े होते हैं। तो श्रीकांत जाधव को बहुत बार आउट कर सकते हैं या श्रीकांत जाधव इनको बहुत बार बेंच में भेज सकते हैं, ये बात आपको ध्यान रखना है। इवन इधर से जब मनिंदर आएंगे ना, विश्वास आएंगे, उनको भी एडवांस टैकल करने के लिए शाहुल कुमार जा सकते हैं, ठीक है। Riza Merabegadi on the other hand आपको दिख जाएंगे श्रीकांत जाधव को टैकल करते हुए, क्योंकि रीजा मेराबेगड़ी लेफ्ट कवर पोजीशन पे खड़े होते हैं और लेफ्ट साइड से श्रीकांत जाधव रेडिंग करने आते हैं। तो यहाँ पे डैश करके या फिर सामने से जाके एडवांस टैकल करके रीजा मेराबेगड़ी आपको दो तीन टैकल पॉइंट्स निकाल के दे सकते हैं। बाकी नीचे से आदित्य शिंदे को ऑलरेडी हमने लेके रखा है, जिनका 44% सिलेक्शन है। सुनील कुमार हमारे टीम में ऑलरेडी है, नितिन रावल पिछले मैच में खेले नहीं थे। यहाँ पे विश्वास ये है जो लेफ्ट इन पोजीशन पे खेलते हैं और टीम के थर्ड रेडर के हैसियत से खेल रहे हैं। मेरे हिसाब से ना विश्वास के जगह अगर ये नितिन धनकर जो एक प्योर रेडर हैं उनको मौका देंगे, ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। पता नहीं नितिन धनकर को पिछले मैच में क्यों नहीं मौका दिया गया, मुझे तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन था भाई कि नितिन धनकर खेलेगा। यहाँ पे रेडिंग सेक्शन में ऑलरेडी ये तीनों रेडर हमारे पास है, आप श्रीकांत जाधव के साथ जा सकते हो, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि जयपुर के डिफेंडिंग में मुझे बहुत ज़्यादा मतलब भरोसा है, इसलिए मैं श्रीकांत जाधव को नहीं लिया है और वी अजीत कुमार को रखा है एज my third raider, ठीक है। राहुल चौधरी फिलहाल फॉर्म में नहीं है, बाकी और कोई खास यहाँ पे रेडर आपको मिलेगा नहीं, ठीक है।